हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ रहे हैं major skin disease के अंदर skin infestation. ठीक है, तो Skin infestation क्या होता है, then उसी के अंदर हम लोग पढ़ेंगे scabies. पहले हम लोग Skin infestation समझेंगे, then उसके बाद में उसी के अंदर scabies पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं Skin infestation क्या होता है और scabies kya hota he. चलिए हम लोग Skin infestation क्या होता है देख लेते हैं। त्वचा पर परजीवी होना, Definition देखते हैं। त्वचा पर परजीवी होने से मतलब त्वचा पर सूक्ष्म परजीवियों के निवास के कारण रोग होता है। इसका मतलब ये होता है कि यदि स्किन के ऊपर किसी प्रकार का पैरासाइट या परजीवी पाया जाता है, माइक्रो पैरासाइट या सूक्ष्म परजीवी जो आंखों से दिखाई नहीं देते हैं, यदि स्किन के ऊपर पाए जाते हैं तो उसके कारण कई प्रकार के स्किन डिसीज या त्वचा रोग होते हैं। इसके उदाहरण देखते हैं हम लोग, तो उदाहरण में दिया गया है खाज यानी scabies, जुए पड़ना यानी पेडिकुलोसिस, दाद होना यानी रिंग वॉर्म, then staphylococcus एवं स्ट्रेप्टोकोकस त्वचा संक्रमण यानी कि staphylococci and streptococci skin infection. ठीक है, तो आगे हम लोग देखते हैं, इसी को हम लोग डिस्क्राइब करेंगे Skin infestation के अंदर। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे scabies. ठीक है, तो scabies kya hota he हम लोग आगे Definition देखते हैं। चलिए हम लोग scabies की Definition देखते हैं। तो यह त्वचा पर एक परजीवी इस माइट के होने के कारण गंभीर खुजली की स्थिति है। जैसा स्टूडेंट आप लोगों को सबको पता ही होता होगा कि scabies क्या है, शायद आप लोगों ने पहले भी पढ़ा होगा। तो यहाँ पर Definition से क्लियर होता है कि यदि ये स्किन के ऊपर यदि कोई परजीवी है, पैरासाइट है, जैसे इस माइट, इस माइट के होने के कारण क्या होता है, गंभीर खुजली की स्थिति होती है। scabies का मतलब होता है सीवियर scabies, गंभीर खुजली। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं आगे इटियोलॉजी। scabies किस कारण से होता है या किन किन कारणों से scabies या खाज होती है। तो सबसे पहला कारण है खाज के रोगी से संपर्क। यदि स्वस्थ व्यक्ति किसी scabies के मरीज के पास जाता है या उसके कांटेक्ट में जाता है तो उसको scabies हो जाता है। The next कारण क्या है, अस्वच्छता।
अनहाइजीन, यदि कोई व्यक्ति अस्वच्छता बनाए रखता है, अपनी पर्सनल हाइजीन मेंटेन करके नहीं रखता है, तो उसके कारण भी क्या होता है, scabies हो जाता है। नेक्स्ट कारण है पुराने कपड़े पहनना। यदि कोई व्यक्ति बहुत ही पुराने कपड़े पहन करके रखता है और कपड़े चेंज नहीं करता है, उन कपड़ों को कभी वॉश नहीं करता है, धोता नहीं है और वही कपड़े हमेशा लंबे समय तक पहना हुए रहता है, तो उसी गंदे कपड़े की वजह से भी क्या होता है, scabies या खाज होती है। नेक्स्ट कारण है खाज के रोगी के कपड़ों का उपयोग करना, यानी कि पहले से किसी को खाज हुआ है या scabies की बीमारी है, ठीक है, या परिवार में किसी को scabies की बीमारी है और यदि किसी ने उनके कपड़े पहन लिए तो उसको भी क्या होता है, scabies हो जाता है। ठीक है, तो इटियोलॉजी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि scabies के लक्षण क्या क्या होते हैं, clinical features क्या क्या होते हैं। तो यदि scabies होता है तो हेयर लॉस होता है, त्वचा से बाल गिरना चालू हो जाते हैं और scabies के पेशेंट या मरीज को तेज खुजली होती है, बहुत ही तेज इचिंग होती है। Then खुजली रात में तेज हो जाती है, इंटेंसिव इचिंग एट नाइट, मतलब रात में बहुत अधिक खुजली होती है। नेक्स्ट है त्वचा पर लाल गांठें बनना। क्या होता है, जिस पेशेंट को scabies हुआ है उनकी स्किन के ऊपर या त्वचा पर लाल गांठें बन जाती है। नेक्स्ट है त्वचा छिलना। यदि scabies हुआ है, खुजली हो रही है, तो कोई भी व्यक्ति खुजाने की कोशिश करता है तो उसके कारण क्या होता है, स्किन छिल जाती है। ठीक है। नेक्स्ट है त्वचा में संक्रमण होना। क्या होता है, जिस व्यक्ति को scabies हुआ है तो वो खुजाता है, जिसके कारण क्या होता है, स्किन ओपन हो जाती है, जिसके कारण और भी कई प्रकार के बैक्टीरिया, जीवाणु, पैरासाइट उपस्थित हो जाते हैं स्किन में और स्किन में संक्रमण उत्पन्न कर देते हैं। नेक्स्ट है रेस्टलेसनेस, आराम न होना। जिस व्यक्ति को इचिंग scabies हुआ है उस व्यक्ति को रेस्टलेसनेस होता है, क्योंकि उसको बहुत ही ज़्यादा गंभीर खुजली होती है, जिसके कारण पेशेंट बेचैन या आराम आराम नहीं मिल पाता है। ठीक है, तो आ गए आप लोगों को समझ में इटियोलॉजी और clinical features. तो आइए हम लोग देखते हैं next point, diagnosis, ठीक है, तो diagnosis हम लोग टेस्ट कौन कौन से करेंगे। जिस पेशेंट को, जिस मरीज को scabies हुआ है, जिसको खाज हुआ है, तो उसमें निदान या स्क्रीनिंग टेस्ट कौन कौन से किए जाते हैं। तो सबसे पहले पेशेंट से हिस्ट्री कलेक्शन करेंगे, then उसके बाद में फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है, शारीरिक परीक्षण करेंगे। Then next है लक्षणों की उपस्थिति की जांच करेंगे, जो लक्षण से दिखाई दे रहे हैं उन लक्षणों की जांच करेंगे। Then next है माइक्रोस्कोपिकल एग्जामिनेशन ऑफ स्किन। क्या किया जाता है, यहाँ पर माइक्रोस्कोप के द्वारा स्किन टेस्ट किया जाता है। ठीक है, तो आ गया समझ में diagnosis. अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट, लास्ट पॉइंट है treatment. Scabies होने पर क्या treatment दिया जाता है। तो सबसे पहले पेशेंट्स को पेडिकुलोसाइड क्रीम अप्लाई करने के लिए कहते हैं। क्या किया जाता है, पेशेंट को जिसको scabies या खाज हुआ है उसको पेडिकुलोसाइड क्रीम अप्लाई के लिए कहा जाता है, जैसे परमेथ्रिन, लिंडेन लोशन। ठीक है, क्या किया जाता है, पेडिकुलोसाइड क्रीम अप्लाई करने के लिए कहा जाता है, जैसे कि परमेथ्रिन और लिंडेन लोशन। नेक्स्ट है रोगी को निम्न स्किन ऑइंटमेंट भी अप्लाई करने के लिए कहा जाता है। क्या किया जाता है, पेशेंट को जिसको scabies हुआ है उसको स्किन ऑइंटमेंट अप्लाई करने के लिए कहा जाता है, जैसे कि क्रोटामिटॉन क्रीम और गामा बेंजीन हेक्साक्लोराइड और बेंजाइल बेंजोएट। ठीक है, लास्ट है खुजली अधिक तेज होने पर एंटीप्रूटिक प्यूराइटिक इमोलिएंट भी लगाए जाते हैं। क्या किया जाता है, यदि बहुत तेज या बहुत अधिक खुजली हो रही है तो उस कंडीशन में एंटीप्रूराइटिक इमोलिएंट भी लगाए जाते हैं। ठीक है, तो आ गया समझ में। ठीक है, आज का टॉपिक हमारा इतना ही है और बहुत ही कम है। Thank you.
Hello student, आज का टॉपिक जो था major skin disease के अंदर skin infestation. ठीक है, तो skin infestation आप लोगों को सभी को समझ में आया होगा। ठीक है, then उसके बाद में skin infestation का ही हम लोग एग्जाम्पल पढ़ा है scabies. ठीक है, ये जो scabies है फर्स्ट एग्जाम्पल है जिसके बारे में आप लोग पहले से भी जानते होंगे, लेकिन डिटेल में थोड़ा बहुत मैंने आप लोगों को बता दिया है। ठीक है, अगर आप लोग इसको याद कर सको तो आप याद कर लेना। ठीक है, और कुछ डाउट होता है तो आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में मुझे पूछ सकते हो, मैसेज करके बताना कि टॉपिक समझ में आया है या नहीं आया है। ठीक है, और आप लोगों को आज भी बताना चाहूँगा कि ये जो scabies का हम लोगों ने treatment बताया है, ठीक है, इस treatment को आपको करना नहीं है, ठीक है। यदि आपके पास कोई व्यक्ति मिलता है scabies का, खुजली का कोई मरीज है आपके गांव में, फले में, ठीक है, और आपको बोलता है कि आप इसका इलाज बता दीजिए, इसमें कौन सी दवा लगाना चाहिए, कौन सी दवा खाना चाहिए, तो आपको इसका कुछ भी इलाज नहीं बताना है और आपको उन्हें सलाह देना है, एडवाइस करना है कि वो डॉक्टर को एक बार ज़रूर दिखाए, ठीक है, उसके बाद ही वो treatment ले, ठीक है। आप लोगों से विनती है कि आप लोग खुद इसका इलाज ना करें, ठीक है। और आप लोग ये जो चैनल है हमारा, ठीक है, वहाँ पर कमेंट्स करके बताना कि कैसा रहा हमारा टॉपिक, आपको क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। Thank you.